नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू कुमार एक बार फिर स्वागत करता हूँ अपना चैनल में। बारिश की झिमझिमाहट के साथ हमें पता है कि cutting की सीज़न भी आ चुकी है, तो देर ना करते हुए दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि chrysamthems या आप कह लो कि guldavadi के cutting को कैसे लगाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए दोस्तों cutting लगाते हैं। उसके लिए cutting ले लेते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों cutting ले लेता हूँ। cutting लेने के लिए हमें इस तरह की cutting लेनी चाहिए दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, एक याद रहे दोस्तों, cutting लेने से पहले हमें जानना, जानना चाहिए कि ग्रोथ पॉइंट ही cutting लेनी चाहिए। देखिए दोस्तों, इस तरह की cutting ग्रोथ होनी चाहिए, वही cutting लेनी चाहिए दोस्तों, और हेल्दी लेनी चाहिए दोस्तों। चार पांच ले ले रहा हूँ दोस्तों, आपको जितनी मर्जी करे उतनी आप cutting ले सकते हैं दोस्तों। ये मेरी cutting ले चुके हैं दोस्तों। चलिए अब इसे cutting को लगाते हैं दोस्तों। cutting लगाने से पहले हम लोगों को ये साइड वाली लीफ हटा देनी है, क्योंकि ग्रोथ में इन सब लीपों की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। टिप पॉइंट ही सिर्फ रखें। ये टिप पॉइंट है दोस्तों, इसे ना काटे। अगर इसे काट देंगे तो दोस्तों आपकी cutting नहीं लग पाएगी, इसीलिए आप इन लिपों को काटें। इस तरह की कि लगभग दो तीन इंच की cutting होनी चाहिए दोस्तों। इसी तरह की सभी को सब काट ले दोस्तों इस तरह से। देखिए दोस्तों, ये सारी मेरी cutting तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे लगाऊंगा। तो लगाने के लिए आप एक कोई लकड़ी ले ले दोस्तों। लकड़ी से इस तरह से छेद करें दोस्तों। जितनी आपकी cutting है आप उतनी छेद करें दोस्तों, और इस तरह से लगा के इसे यूं दबा दे दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसकी cutting मिट्टी की, इसमें जो मिट्टी लगी हुई है दोस्तों, मैंने पाँच छः दिन पहले इस मिट्टी को तैयार कर लिया था। इसमें fifty percent sand soil sand है दोस्तों, और कुछ वर्मी कंपोस्ट डालें दोस्तों, और गार्डन सॉइल है दोस्तों। आप इसे बना के आप पहले दो तीन दिन पहले इसमें पानी दे के छोड़ दे दोस्तों। इसके बाद cutting लगाएं दोस्तों, बहुत अच्छी cutting लगेगी दोस्तों। तो इसी के साथ मेरी cutting लग चुकी है दोस्तों, इस तरह से आप कर दे दोस्तों। cutting लग चुकी है दोस्तों। अब इसमें इसे ऐसे जगह में रखें कि डायरेक्ट धूप ना आता रहे, इसे छाँव में रखें दोस्तों। छाँव में रखने से क्या होगा दोस्तों, इसे इसकी रूट आने में मदद होगी दोस्तों और इसकी जल्दी रूट आ जाएगी। इसका रिजल्ट मैं दस दिन के बाद दिखाऊंगा दोस्तों कि रूट आई या नहीं। दोस्तों नमस्कार दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। अगले वीडियो में मैं आपको इसको ग्रोथ दिखाऊंगा दोस्तों।